Hello Everyone, Aaj की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pan L Capsule के बारे में, जो कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा गैस की समस्या, इसके अलावा मानसिक समस्याओं में इस्तेमाल करने के लिए बहुत ज़्यादा दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Pan L Capsule के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Pan L Capsule, जो कि 10 कैप्सूल की पैकिंग होती है, एल्कम कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है और दो सौ रुपये इसका प्राइस होता है, जिसमें 10 कैप्सूल की पैकिंग होती है और एक कैप्सूल आपको बीस रुपये में अवेलेबल हो जाता है। अब बात करते हैं Pan L Capsule में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको दो तरह के इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है Levosulpiride, जो कि हर एक कैप्सूल में आपको seventy five M G available होता है, और जो दूसरा कॉम्बिनेशन है Pantoprazole, जो कि हर एक कैप्सूल में फोर्टी एम जी अवेलेबल होता है। अब बात करते हैं इन दोनों ही कॉम्बिनेशनों का क्या काम है। तो पहला कॉम्बिनेशन जो कि Pantoprazole है, जो कि एक तरीके का प्रोटोन पंप इनहिबिटर है, इसके साथ ही साथ antacid, anti ulcerative, anti reflux और प्रोटोन पंप इनहिबिटर क्लास से बिलोंग करने वाला यह कॉम्बिनेशन है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा खट्टी डकार आने की समस्या होती है, जी मिचलाना, वॉमिटिंग करने का मन होना, गैस की वजह से छाती में जलन होती है, इंटेस्टाइनल अल्सर होता है, आंतों में छाले होते हैं या मुंह में छाले होते हैं, तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे दिया जाता है अदर मेडिसिन के साथ कंबाइंड करके। अब बात करते हैं जो दूसरा कॉम्बिनेशन है Levosulpiride, जो कि एक तरीके का सेंट्रल नर्वस सिस्टम ड्रग्स के क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है, जो कि एक तरीके का एटिपिकल एंटीसाइकोटिक मेडिसिन है। इसके साथ ही साथ यह एंटी फ्लुएंट्स और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है, जो कि काफ़ी तरीके की समस्या में काफ़ी फायदेमंद होता है। इसका इस्तेमाल गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज़ के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है, जो बहुत ज़्यादा एसिड बनने की समस्या होती है। एसिड बनने की वजह से छाती में जलन होना, खट्टी डकार आना, जी मिचलाना, वॉमिटिंग जैसा मन करना, पेट का फूलना, अफरा बनना, इस तरह की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी कारगर होता है। इसके अलावा इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के पर्पज़ में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। पेट में मरोड़ होता है, पेट में मरोड़ होकर दर्द होती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा छाती में जलन होना, इसके साथ ही साथ इसे और भी दवाइयों के साथ डॉक्टर के अनुसार डिप्रेशन जैसी पर्पज़ में दिया जाता है, स्किज़ोफ्रेनिया की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में भी मानसिक तनाव से जुड़ी समस्याओं में दिया जाता है। तो यह दोनों ही कॉम्बिनेशन कंबाइंड होकर के काफ़ी तरीके की गैस की समस्या को सॉल्व करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और यह मल्टीपल पर्पज़ों में गैस से रिलेटेड समस्या में इस्तेमाल करते हैं। तो यह था इन दोनों कॉम्बिनेशन के बारे में जानकारी। अब बात करें इसका क्या डोज होता है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कन्फर्मेशन होता है। नॉर्मली इस दवा का इस्तेमाल दिन में दो बार कर सकते हैं। खाली पेट इस्तेमाल की जाने वाली यह दवा है। यह दवा अकेले भी दी जाती है, नहीं तो ज़्यादातर अदर मेडिसिन के साथ कंबाइंड करके दिया जाता है, जिससे जो भी आपकी समस्या है वह बहुत जल्दी सॉल्व हो जाए। इस दवा का इस्तेमाल और इसका डोज का कन्फर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में करें, किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख न लगना, शरीर में कमजोरी महसूस होना, त्वचा में लालीपन, दस्त की समस्या, इस तरह के नुकसान देखने को मिल सकता है। बात करें किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, किसी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन का कोर्स चल रहा है या आप किसी प्रकार के कोई पेशेंट हैं तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें। तो यही था Pan L Capsule के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.